नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। Jharkhand के सभी आंदोलनकारी होंगे सम्मानित। Jharkhand में आंदोलनकारियों को चिन्हित कर उन्हें सम्मान दिए जाने की दिशा में Hemant सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सीएम Hemant सोरेन ने Jharkhand के कुल 413 आंदोलनकारियों को चिन्हित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। चिन्हित सभी आंदोलनकारियों को मान्यता के आधार पर Jharkhand आंदोलनकारी के रूप में अधिसूचित किया गया है। बता दें कि मुख्यमंत्री के निर्देश पर आंदोलनकारियों को चिन्हित करने की प्रक्रिया गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा जारी है। आने वाले दिनों में अन्य योग्य आंदोलनकारियों को चिन्हित किया जाएगा। चिन्हित आंदोलनकारियों में बोकारो के 20, देवघर के 132, धनबाद के 12, गिरिडीह के 43, गोड्डा के 19, गुमला के 33, हजारीबाग के 23, कोडरमा के 13, लातेहार के 2, लोहरदगा के 29, रामगढ़ के 8, Ranchi के 47, साहेबगंज के 10 और सरायकेला के 22 आंदोलनकारी शामिल हैं। बता दें, सरकार के गठन के बाद से ही मुख्यमंत्री आंदोलनकारियों को संघर्ष को सम्मान देने के प्रति संजीदा रहे हैं। पूर्व में मुख्यमंत्री ने आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग के पुनर्गठन, आंदोलनकारी या उनके आश्रितों को मासिक पेंशन और अन्य सुविधा देने को लेकर निर्णय भी लिया था। रघुवर सरकार के मंत्रियों के खिलाफ जांच मामले पर बाबूलाल बोले, अपने घर से शुरुआत करे सीएम। Jharkhand की पूर्ववर्ती रघुवर दास सरकार के पांच मंत्रियों के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति मामले में पीई दर्ज करने की मंजूरी दिए जाने को लेकर प्रदेश की सियासत गर्मा गई है। मुख्यमंत्री द्वारा एसीबी को जांच की मंजूरी दिए जाने से प्रदेश बीजेपी के बड़े नेता खफा हैं। पूर्व मुख्यमंत्री सह प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के इस फैसले को राजनीतिक स्टंट करार देते हुए कहा है कि यदि भ्रष्टाचार के खिलाफ सीएम संवेदनशील हैं तो कार्रवाई की शुरुआत अपने घर से करें, अपनी परिवार के नाम 108 अघोषित संपत्तियों की जांच कराए। Hemant सोरेन सरकार ने पूर्ववर्ती बीजेपी सरकार में मंत्री रहे अमर बाउरी, रणधीर सिंह, नीरा यादव, नीलकंठ सिंह मुंडा और डॉक्टर लुइस मरांडी के खिलाफ जांच को मंजूरी दी है। Jharkhand शिक्षक भर्ती परीक्षा में सी टेट को मान्यता या नहीं, हाई कोर्ट ने सरकार से पूछा है। Jharkhand हाई कोर्ट में मंगलवार को सी टेट पास अभ्यर्थियों को जे टेट की तरह मान्यता देने संबंधित मामले में दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। याचिका में Jharkhand सरकार के द्वारा शिक्षक नियुक्ति में भाग लेने की अनुमति देने और शीघ्र जे टेट की परीक्षा लेने की मांग की गई। गौरतलब है कि Jharkhand सरकार ने सहायक अध्यापकों के छब्बीस हज़ार एक पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किया है, जिसके लिए टेट पास होना अनिवार्य है। Jharkhand में वर्ष 2016 से ही टेट की परीक्षा नहीं ली गई। ऐसे में करीब दो लाख बीएड और डीएलएड डिग्रीधारी प्रक्रिया से वंचित रह जाएंगे। बता दें, चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने सुनवाई के दौरान राज्य सरकार के अधिवक्ता से यह जानना चाहा है कि क्या राज्य में हो रही शिक्षक नियुक्ति में जे टेट पास अभ्यर्थियों की तरह ही सी टेट पास अभ्यर्थियों को भी मौका दिया जा रहा है या किसी अन्य राज्य से पास टेट अभ्यर्थियों को भी मौका दिया जा रहा है।
एम एस धोनी की Ranchi को मिली टेस्ट मैच की मेजबानी। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने मंगलवार को अंतर्राष्ट्रीय होम सीजन 2023-24 के लिए शेड्यूल की घोषणा की है। इसमें Ranchi को इंग्लैंड के खिलाफ घरेलू सीजन के चौथे टेस्ट मैच की मेजबानी मिली है। इस तरह वनडे विश्व कप की मेजबानी नहीं मिलने से निराश Ranchi के क्रिकेट प्रेमियों के दर्द पर बीसीसीआई ने मरहम लगाया है। दरअसल बीसीसीआई ने ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान और इंग्लैंड के खिलाफ खेली जाने वाली घरेलू सीरीज के कार्यक्रम की घोषणा की है। इसके तहत जेएससीए भी 2024 में टेस्ट की मेजबानी करेगा। इंग्लैंड के खिलाफ यह मैच 23 से 27 फरवरी तक खेला जाएगा। बता दें, इंग्लैंड की टीम जनवरी फरवरी 2024 में भारत का दौरा करेंगी। इस दौरे में इंग्लैंड को भारत के खिलाफ पाँच मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी है। Jharkhand में 28 जुलाई से बारिश। Jharkhand में मानसून की बेरुखी से खेती किसानी पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। हालाँकि इस बीच राहत भरी खबर है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि 28 जुलाई से Jharkhand में मानसून फिर सक्रिय होगा। मौसम विभाग ने गुरुवार को Ranchi, बोकारो, लोहरदगा, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम में बारिश की संभावना जताई है। वहीं खूंटी और गुमला में बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका जताई है। मौसम विभाग का कहना है कि 27 जुलाई को राज्य के तकरीबन सभी जिलों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र ने पूर्वानुमान जाहिर किया है कि गुरुवार को बोकारो, रामगढ़, Ranchi, लोहरदगा और सिंहभूम में तेज बारिश होगी। 28 जुलाई को राज्य के तकरीबन सभी जिलों में बारिश होगी। इस बीच गोड्डा में अधिकतम तापमान का रिकॉर्ड टूट रहा है। बुधवार को यहाँ अधिकतम तापमान सैंतीस पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। आठवीं की छात्रा से आर्ट्स टीचर ने की गंदी बात, पिता चाचा ने स्कूल में पीटा। Jharkhand के स्कूलों में गुरु शिष्य परंपरा तार तार होती दिख रही है। अभी साहेबगंज में प्रधानाध्यापक द्वारा छात्राओं से यौन उत्पीड़न का मामला थमा भी नहीं था कि बोकारो से शिक्षक द्वारा आठवीं की छात्रा के साथ अश्लील चैट करने का मामला सामने आया है। गुरुवार की सुबह मामले का खुलासा तब हुआ जब छात्रा के पिता और चाचा ने स्कूल परिसर में ही आर्ट्स टीचर को पीट दिया। बीच बचाव करने आए दूसरे शिक्षक को दूर रहने की सलाह दी गई। मामला बोकारो जिले के ललपनिया स्थित डीएवी पब्लिक स्कूल का है, जहां के आर्ट्स टीचर पर आठवीं की छात्रा के साथ आपत्तिजनक चैट करने का आरोप लगा है। गौरतलब है कि डीएवी ललपनिया में उस वक्त हंगामा खड़ा हो गया जब वहां पढ़ने वाली आठवीं क्लास की एक छात्रा के पिता और चाचा ने स्कूल में प्रवेश कर रहे आर्ट्स टीचर की धुनाई शुरू कर दी। डिस्ट्रिक्ट कराटे चैंपियनशिप 19-20 अगस्त को। Sport karate association of West Singhbhum district karate championship का आयोजन 19 एवं 20 अगस्त को होगा। यह प्रतियोगिता जे के ए आई चाईबासा ब्रांच के मुख्य कराटे प्रशिक्षण केंद्र संत जेवियर कल्याण केंद्र के कम्युनिटी हॉल में आयोजित होगी। इस चैंपियनशिप में sport karate association of West Singhbhum से मान्यता प्राप्त संस्थाएँ ही भाग लेंगी। यह संस्था West Singhbhum district Olympic association से मान्यता प्राप्त है। इस चैंपियनशिप में जिले भर के लगभग 150 से लेकर 200 कराटेकारों के भाग लेने की संभावना है। इसमें सब जूनियर, कैडेट, जूनियर एवं सीनियर कराटेकारों के लिए काता और कुमेता का इवेंट रखा गया है। इस चैंपियनशिप में आठ वर्ष के नीचे से लेकर 18 वर्ष तक के ऊपर तक के बालक बालिका एवं पुरुष महिला वर्ग के कराटेकार भाग लेंगे। यह जानकारी sport karate association of West Singhbhum के अध्यक्ष सेसाई पंकज कुमार सिंह एवं महासचिव नरेश हेसा ने दी है। कारगिल विजय दिवस, Cm Hemant ने शहीद जवानों को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। कारगिल विजय दिवस को 24 साल पूरे हो गए हैं। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कारगिल युद्ध में शहीद हुए जवानों को श्रद्धा सुमन अर्पित किया। सीएम ने ट्वीट में लिखा कि अदम्य साहस, शौर्य और वीरता के प्रतीक कारगिल विजय दिवस के अवसर पर देश के अमर वीर जवानों की शहादत को शत शत नमन। हेमंत सोरेन ने कारगिल युद्ध के नायकों, पराक्रमों को श्रद्धांजलि दी, जिन्होंने देश की खातिर अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया है। वहीं Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने ट्वीट कर लिखा कि भारतीय सेना के अदम्य साहस व शौर्य का प्रतीक कारगिल विजय दिवस के हार्दिक शुभकामनाएँ। देश की सीमाओं की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति देने वाले भारत माता के अमर सपूतों को कोटि कोटि नमन। उनकी वीर गाथाएँ आने वाली पीढ़ियों को सदैव प्रेरित करती रहेगी। जय हिंद। डीजीपी का आदेश, छापेमारी के दौरान एटीएस को ईंधन की कमी न दे। एटीएस की टीम Jharkhand के कई जिलों में लगातार छापेमारी अभियान चला रही है। इस दौरान एटीएस की टीम को ईंधन की कमी नहीं हो, इसको लेकर डीजीपी अजय कुमार सिंह के आदेश पर आईजी प्रोविजन ने सभी जिलों के एसएसपी और एसपी को आदेश जारी किया है। जारी आदेश में कहा गया है कि एटीएस की टीम राज्य में कहीं भी छापेमारी में जाती है तो उनके वाहनों में आवश्यकता पड़ने पर संबंधित जिले के एसएसपी और एसपी ईंधन की आपूर्ति कराना सुनिश्चित करेंगे। यह आदेश तत्काल प्रभाव से अगले आदेश तक प्रभावी रहेगा। Jharkhand पुलिस की महिला बैंड शादियों में भी बजाएगी बाजा। Jharkhand पुलिस की महिला बैंड पार्टी अब शादी विवाह या खुशी के अन्य मौके पर भी बुकिंग के लिए उपलब्ध होगी। इसके लिए Jharkhand आर्म्स पुलिस जैप दस की ओर से बाकायदा इश्तेहार जारी किया गया है। इस बैंड पार्टी ने इसी महीने आईटीबीपी की ओर से हरियाणा के पंचकुला में आयोजित तेईसवीं अखिल भारतीय पुलिस बैंड प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ महिला बैंड पार्टी का खिताब जीता। बताया गया है कि महिला पुलिस बैंड की पूरी पार्टी को बुक करने के एवज में बीस हज़ार रुपये की फीस चुकानी होगी। वहीं हाफ बैंड पार्टी को दस हज़ार रुपये में बुक किया जा सकेगा। यह बुकिंग अधिकतम दो घंटे के लिए ही होगी। जैप के समादेष्टा द्वारा जारी सर्कुलर के मुताबिक बैंड पार्टी की फीस के अलावा उनकी ट्रांसपोर्टिंग का खर्च भी बुकिंग करने वालों को ही चुकाना होगा। इसके लिए Ranchi जिले के भीतर ट्रांसपोर्टिंग शुल्क नौ सौ रुपये तय किया गया, जबकि Ranchi जिले के बाहर के बुकिंग पर प्रति किलोमीटर सोलह रुपये के हिसाब से ट्रांसपोर्टिंग चार्ज लिया जाएगा। Jharkhand के पाँच जिलों से शुरू होगी हेलीकॉप्टर मेडिकल सर्विस। Jharkhand में बहुत जल्द हेलीकॉप्टर मेडिकल सर्विस की शुरुआत होने जा रही है। हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विस के नाम से शुरू हो रही इस सेवा के जरिए हाईवा से दुर्घटना का शिकार पीड़ितों को तत्काल अस्पताल पहुंचाया जा सकेगा। गौरतलब है कि इसके लिए प्रदेश के पाँच जिलों में स्टेशन बनाए जाएँगे। गौरतलब है कि बीते 25 जुलाई को मध्य प्रदेश के खजुराहो में हेलीकॉप्टर एयरक्राफ्ट समिट 2023 में इस बात पर चर्चा की गई। Jharkhand से chief pilot captain SP Sinha ने इस समिट में हिस्सा लिया था। पिछले दिनों ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी चौपर के जरिए मेडिकल सेवा का जिक्र किया था। बता दें, कैप्टन एसपी सिन्हा ने एक मीडिया संस्थान से बातचीत में यह जानकारी दी है कि राज्य सरकार प्रदेश में हेलीकॉप्टर मेडिकल सर्विस की शुरुआत करना चाहती है। बीजेपी ने 27 जुलाई को बुलाई विधायक दल की बैठक। बाबूलाल मरांडी के Jharkhand बीजेपी का कमान संभालने के बाद एक ओर जहां प्रदेश कार्य समिति के गठन की तैयारी शुरू हो गई है, वहीं दूसरी ओर भाजपा विधायक दल के नए नेता के चयन को लेकर कवायद शुरू हो गई है। मानसून सत्र को लेकर Jharkhand बीजेपी विधायक दल की बैठक 27 जुलाई को बुलाई गई। संभावना यह है कि इस दिन नए विधायक दल के नेता के चयन पर मुहर लग जाएगी। धन्यवाद।